Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter Electrostatic Potential and Capacitance. और अपने आज के इस लेक्चर की जो शुरुआत हम लोग करेंगे वो शुरुआत करने वाले हैं एक numerical के साथ में। सो, शुरू करते हैं बेटा, अपना पहला numerical है हमारे सामने कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन के साथ में शुरुआत कर रहे हैं। लेट्स से हमारे पास में, uh, we have like, uh, we have minus five coulomb charge, ठीक है। हमारे पास में क्या हो रहा है, एक माइनस फाइव कूलम का चार्ज है। हमारे पास में एक पॉइंट ए है जहां पर potential दे रखा है टेन वोल्ट और एक पॉइंट बी है जहां पर potential दे रखा है ट्वेंटी वोल्ट, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिए, सवाल में क्या बोला गया है, डेटा क्या दे रखा है, हमारे पास में एक माइनस फाइव कूलम का चार्ज है, हमारे पास में ए पॉइंट पर potential टेन वोल्ट है, बी पॉइंट पर potential ट्वेंटी फोर वोल्ट है। और अब इसको हम लोग क्या कर रहे हैं कि भैया इसको हम लोग यहां पर मूव करा रहे हैं। If charge is moved, if charge is moved from A to B, find work done by, अब देखो यहां पर हमेशा देखना, work done by electrostatic force, work done by electrostatic force, ये आपके सामने सवाल है। इस सवाल को तुरंत अति शीघ्रता के साथ में सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। पढ़ाया हुआ टॉपिक है आपके लिए, कुछ ऐसा नहीं है कि कुछ एकदम से नया आपके सामने आ गया और जिसे आप लोग नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए चैप्टर शुरू होने से पहले ही मैं बहुत सारी चीजें आपको बता चुका था कि भैया आप लोगों को आ, वर्क एनर्जी पावर वाले चैप्टर को पढ़ना है, रिलेट करना है, तभी आप बहुत सारी चीजों को यहाँ पर सीख पाएंगे। यस और नो। तो भैया कॉन्सेप्ट क्या है, जो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखा है उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर potential डिफरेंस का कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखाया है। डेल्टा वी बराबर क्या होता है, work done by external force divided by charge Q, ये मैंने आपको सिखाया हुआ है, ठीक है। अब यहां पर देखिए सवाल में क्या है ना, find the work done by electrostatic force पूछा है और ये है आपका एक्सटर्नल फोर्स। तो इसमें भी मैंने रिलेशन आपको बताया था कि जो work done by electrostatic force होगा that will be the work done by negative compare to external force. मतलब आप इसे लिख रहे होंगे minus times work done by electrostatic force upon charge Q. Yes और नो, बोलो क्या ये बात सही है? और यदि ये बात सही है तो यहां से आप देख लीजिए, आप लोग लिख सकते हैं work done by electrostatic force बराबर minus times Q into delta V. Q into delta V का मतलब क्या है, Q into delta V का मतलब potential डिफरेंस है। Potential डिफरेंस को बस आपको कैलकुलेट करना है। तो भैया यहां पर आएगा माइनस Q और ये हो जाएगा V final minus V initial. तो मैं आपसे बोलूंगा भैया इसको भी एक फॉर्मूला मान लीजिए आप लोग, तो Work done by electrostatic force बराबर minus times Q into V final minus V initial. इसको भी आप एक फॉर्मूला मानते हुए सवाल को कर सकते हैं। अब यहां पर देखिए क्या हो रहा है, इसको वैल्यूज को बस प्रॉपरली पुट कर दीजिए, आपका सवाल आराम से सॉल्व हो जाएगा। कैसे? माइनस क्यू की वैल्यू है माइनस का फाइव, वी फाइनल। अब यहां पर ध्यान रखिए moved from A to B, बस लैंग्वेज में इतना ही ध्यान रखना, इन छोटी छोटी चीजों को यदि आप भूले तो आपका सवाल गलत। ए टू बी, तो भैया देखो मैंने यहां पर क्लियरली दे रखा है बी पर पोटेंशियल बीस है और ए पर पोटेंशियल दस है, मतलब ये आपका है इनिशियल पोटेंशियल और ये है आपका फाइनल पोटेंशियल। तो वी फाइनल आपका लिखा जाएगा ट्वेंटी माइनस का दस, तो आंसर कितना आएगा देखो माइनस माइनस प्लस दस, बीस में दस के दस, दस पंजे पचास, fifty joule. That is the answer for this particular question. So आपको अच्छा लगा होगा, मैं उम्मीद करता हूं कि भैया लेक्चर की शुरुआत आज हम लोगों ने एक numerical के साथ में करी है। We have started our lecture with the numerical. चलो आज के लेक्चर में और भी बहुत सारी चीजें हम लोगों को सीखने को मिलेंगी और भी बहुत कुछ नया देखने को मिलेगा, लेकिन सबसे पहले हम लोग अभी शुरुआत कर देते हैं अपने टॉपिक को। देखो हम लोगों ने Electrostatic Potential एनर्जी पढ़ रखी है, अब उसके बाद में हम लोगों ने पोटेंशियल डिफरेंस ये वाला एक टॉपिक खत्म कर लिया है। अब आज का जो हमारा टॉपिक है वो है यहां पर Electric Potential. अब देखो पहले हम लोग शुरुआत कर देते हैं Electric Potential due to a point charge, due to a point charge, ठीक है। ये हमारे पास में हेडिंग है, एकदम सिंपल सी हेडिंग यहां पर आपके सामने मैंने लिख रखी है। अब क्या होता है, आ, हेडिंग लिख देना बहुत आसान काम होता है। हेडिंग लिखने में जाता क्या है, पेन चलाना है, लिख दी भैया, यहाँ पे छप गई हेडिंग, उसमें क्या दिक्कत है। अब पॉइंट ये आता है कि भैया Electric Potential due to a point charge. अब ये पॉइंट चार्ज के कारण Electric Potential हम लोगों को कैलकुलेट करना है, तो हम लोग प्रोसीड कैसे करेंगे जरा उसको देखते हैं, ठीक है। How we are going to proceed. मैंने क्या बोला, लेट से मेरे पास में यहां पर एक प्लस क्यू चार्ज है जो एक पॉइंट चार्ज है। मैंने क्या बोला, मेरे पास में यहां पर एक प्लस क्यू चार्ज है जो कि एक पॉइंट चार्ज है, बिंदु आवेश है। इससे मैंने आपसे पूछा है आर दूरी पर, यहां पर कोई पॉइंट मैंने मान लिया है पी, यहां पर मैंने कोई पॉइंट मान लिया है पी, और सवाल यह है कि भैया पी पॉइंट पर पोटेंशियल कितना आएगा, ये आपका सवाल है। This is your a very small question. हालांकि अब देखो आंसर तो आप डायरेक्टली भी दे सकते हैं, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप पहले समझिए चीजों को क्या हो रहा है।
क्या हम लोग कह रहे हैं, कैसे electric potential को डिफाइन करना है, किस प्रकार से हम लोग बात करते हैं। तो electric potential को डिफाइन कैसे किया गया है, इस पॉइंट पर जो भी electric potential को डिफाइन किया गया वो डिफाइन किया गया by the amount of work done, by the amount of work done in bringing the unit positive test charge from infinity to that point. मतलब ये है, सिंपल सी बात ये है कि यदि मुझे इस चार्ज Q के कारण इस पॉइंट पर electric potential लिखना है तो मैं क्या करूंगा, एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को लूंगा। मैं क्या लूंगा, एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को लूंगा, उसको इन्फिनिटी से धीरे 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 करते हुए यहां तक सरका के लाऊंगा। अब जब मैं सरका के लाऊंगा तो बेसिक सी सिंपल सी बात है, ये इस चार्ज के कारण यहां पर एक electric field प्रेजेंट रहेगा, तो उस electric field के against you will have to do some work, you will have to do some work. और ये जो कितना कार्य करना पड़ रहा है आपको, that amount of work done is called as electric potential at that point due to this point charge. बात को समझिए, भावनाओं को पकड़िए, मैं क्या बोल रहा हूं, इस point charge प्लस क्यू के कारण यदि मुझे इस बिंदु पर electric potential कैलकुलेट करना है तो मैंने क्या किया, मैंने एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज के पास गया, उससे रिक्वेस्ट करी, ओ भैया हमारा थोड़ा सा काम है, जरा हेल्प कर दो। बोले क्या काम है? आपको कुछ नहीं, मैं पहले इन्फिनिटी तक लेके जाऊंगा और इन्फिनिटी से जब आपको इन्फिनिटी पे ले जाके रख दिया तो वहां से अब मैं धीरे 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 आपको यहां तक लेके आऊंगा। अब मुझे कितना कार्य करना पड़ रहा है इसे मैं कैलकुलेट कर लूंगा और जो भी कार्य मेरे को करना पड़ रहा है that is the electric potential due to this point charge at this point. कहानी क्लियर है, यस और नो? अब होता क्या है बेसिकली, जब आप कुछ वर्क डन कर रहे हो इस यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को यहां तक लाने में, तो उस दरमियान जाने अनजाने में आपने क्या कर दिया है, इन दोनों चार्जेस का एक सिस्टम क्रिएट कर दिया है। इन दोनों चार्जेस का यहां पर क्या क्रिएट कर दिया है, एक सिस्टम क्रिएट कर दिया है। अब ये जब सिस्टम क्रिएट हो गया है तो सिस्टम के कारण यहां पर इसकी सिस्टम की एक पोटेंशियल एनर्जी बन चुकी है। क्या बन चुकी है बेटा? पोटेंशियल एनर्जी बन चुकी है। हालांकि ब्लैक कलर थोड़ा दिखना नहीं होगा जितना व्हाइट दिखता है, कोई बात नहीं, मैं कलर थोड़ा सा दूसरा ले लेता हूं। हालांकि एक दो दिन में आदत आ जाएगी कौन सी कलर नहीं लेना है करके, ठीक है। सो ये आपका यहां पर ठीक है, जो भी है अब दिख तो गया ना, पोटेंशियल एनर्जी लिखा है मैंने यहाँ पे, ये क्या बन गया, सिस्टम बन गया। अब ये जो पोटेंशियल एनर्जी और इस चार्ज का जो रेशियो है, जो यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है, उन दोनों का जो रेशियो है वो आपकी क्या बन जाएगी, electric potential. मतलब सिंपल सी बात है, I will be writing वीपी बराबर U upon Q naught, U upon Q naught. U क्या है बेटा? U is the potential energy of the system. मतलब आप लिखोगे वीपी बराबर U, मतलब K into Q into Q naught upon R P whole divided by Q naught. मतलब आपका आंसर आ गया K Q upon R P, ठीक है। सो वीपी को मैं अच्छे से लिखना चाहूं तो मैं लिख सकता हूं वीपी बराबर क्या हो गया, के क्यू अपॉन आर. ये सिंपल सी बात है, distance of R at point P की डिस्टेंस, खत्म कहानी। इतना सा आसान सा फॉर्मूला है। बस यहां पर ध्यान क्या रखना है, कुछ चीजों के बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूं। वो ये है कि electric potential या electrostatic potential is a scalar quantity. ये कैसी क्वांटिटी है बेटा? ये आपकी एक स्केलर क्वांटिटी है। अब यदि ये स्केलर क्वांटिटी है तो आपको ध्यान रखना है कि वेक्टर की तरह मत सोच लेना, इसमें डायरेक्ट एडिशन होगा। मतलब यदि मान के चलो आपके पास में कहीं दो चार्जेस रखे हैं तो भैया दोनों के कारण यहां पर पोटेंशियल को मैं ऐड कर लूंगा। मतलब सिंपल सी बात यह है कि you can, uh, algebraic sum, algebraic sum can be perform, can be performed, algebraic sum यहां पर परफॉर्म किया जा सकता है to find the net potential due to system of charges. बहुत सारे चार्जेस यदि मेरे पास में हैं, मतलब उसको कैसे मैं बताऊंगा, मान के चलो हमारे पास में क्या हो गया, यहां पर एक चार्ज है Q1, यहां पर एक चार्ज है Q2, यहां पर एक चार्ज है Q3, यहां पर एक चार्ज है Q4 और up to so on Qn charges हैं। ये एक पॉइंट मैंने डिसाइड कर लिया और ये पॉइंट P है। इस Q1 charge की यहां से लेकर के यहां तक की डिस्टेंस लेट से R1 है, इस Q2 charge की भैया यहां से R2 है। अच्छा, वेक्टर का तो कोई खेल है ही नहीं, तो बहुत आसान टॉपिक हो गया है ये। Q4 के का बेटा R4 है और ये जो Qn है इसके कारण ये डिस्टेंस Rn है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई, बहुत सारे चार्ज लिख दिए। अब यहां पर यदि मैं एक सिंपल सी बात बोलूं बेटा, Q1 के कारण यदि मुझे यहां पर पोटेंशियल लिखना है तो मैं उसे लिखूंगा V1 बराबर KQ1 अपॉन R1। क्या सही लिखा है? बिल्कुल सही लिखा है। अच्छा, Q2 charge के कारण यहां पर पोटेंशियल कितना लिखा जाएगा, V1P V2P can be written as KQ2 upon R2। सही बात है। इसी तरह से मैं यदि Q3 charge के कारण बात करता हूं तो मैं लिखूंगा V3P बराबर KQ3 upon R3। Yes, and similarly so on करते हुए मैं nवे चार्ज के कारण P पॉइंट पर जो पोटेंशियल लिखूंगा मैं वो लिखूंगा KQN upon RN। Yes और नो? मैं बस सही बात है। अब मैंने यहां पर आपको एक पॉइंट बताया है कि भैया algebraic sum can be perform to calculate the net potential.
Algebraic sum can be perform to calculate the net potential. इसका मतलब ये है कि भैया वी एन जो लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा V one P plus, sorry V P जो लिखा जाएगा, पी पॉइंट पर potential, net potential V P, V one P plus का वी टू पी प्लस का वी थ्री पी प्लस का अप टू सो ऑन और लास्ट में वी एन पी। सो ओवरऑल यदि मैं वैल्यूज को पुट कर दूं तो क्या बन जाएगा बेटा, वी पी बराबर आएगा K Q one R upon R one, K Q two upon R two और प्लस लास्ट में K Q N upon R N. ये मेरे पास में फॉर्मूला बनते हुए नजर आ जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? चलो लास्ट में इसको लिखना है तो हम लिख सकते हैं V बराबर can be written as K summation of Q I upon R I, I equals to one से लेकर के एन तक जितने भी चार्जेस सब में समेशन मार दीजिए, आपका काम यहां पर होते हुए नजर आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को या नहीं आ रही है बताओ? कोई डिफिकल्टी है क्या? कोई डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए, बहुत ही आसान सा टॉपिक है, एकदम हलवा। कई लोग बोल रहे होंगे सर हलवा हलवा कहते हुए आप एकदम से बाउंसर लगा देते हैं, हम लोग समझते हैं कि फुल टॉस आ रही है और यहाँ पे कब यॉर्कर बन जाती है हमें पता ही नहीं चलता, और विकेट सीधा सीधा डाउन, विकेट सीधा सीधा डाउन। ओके चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखो, अब जब मैं आगे बढ़ रहा हूं तो मैं आपको कुछ चीजें और क्लियर कर दूं। हमने इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड वाला चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, उसके अंदर में हम लोगों ने electric field intensity calculate करना सीख लिया, मतलब electric field के बारे में हम लोगों को आइडिया है। इस चैप्टर की शुरुआत करते ही हम लोगों ने electrostatic potential energy, electrostatic potential energy के बारे में सीख लिया है। यस और नो, क्या सीखा है या नहीं सीखा है? बिल्कुल सीख लिया है। अब जो तीसरा पॉइंट है, अब मैं क्या चाहता हूं भैया इन सब में रिलेशन देख लूं। जैसे हम लोगों ने electric charges and field chapter के अंदर में हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और electric field intensity में रिलेशन देखते हैं, वैसे अब हम लोग यहां पर क्या करते हैं कि ये जो इलेक्ट्रो, अ, Electrostatic potential है और, अ, क्या बोलते हैं electric field है, जो पुराना चैप्टर, उस चैप्टर के साथ में यहां पर हम लोग कुछ रिलेशन के बारे में बात करते हैं। तो यदि ऐसी बात करनी है तो हम लोगों को एक हेडिंग डाल लेनी चाहिए। लाल से डालता हूं, देखो तो क्या ऐसी आती है। वैसे जनरली मेरी आदत भी रही है, पहले मैं लाल से ही हेडिंग डाला करता तो वही डालने की कोशिश कर रहा हूं। तो मैं पहली मेन हेडिंग लिख देता हूं, दिखेगी तो ठीक है, नहीं दिखी तो कोई बात नहीं, मैं लिख बोल तो रहा ही हूं। Relation between, relation between electric field and potential, relation between electric field and potential. ये बेटा हमारी हेडिंग है। इस हेडिंग को यदि आप देख पा रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, और नहीं देख पा रहे हैं तो मुझे भी कौन सी दिख रही है, है ना, ऐसी नहीं है मेरे को दिख रही है, बस आ, बोलता हूं मैं, कुछ चीजें मजाक वाली बोलनी चाहिए, उसके बिना काम नहीं बनता है। अब अब मेन कलर पे आ जाते हैं जो अपने दिखते हैं भैया, एकदम येलो एंड व्हाइट, गोल्ड और सिल्वर ही दिखता है, है ना, बाकी कॉपर को कौन पूछता है, है ना। हाँ बस वही खेल है यहाँ पे। चलो आ जाओ, प्रॉपर सुनार की दुकान पे आ गए अब हम लोग। अब मैं क्या बोल रहा हूं सुनो, ये टॉपिक शुरू करने से पहले एक बार और कान पकड़ के आपको बता देता हूं क्या बताने की मैं कोशिश कर रहा हूं। सर वो तो आप ही जाने, मैं सिंपल सी बात इतनी सी कहना चाहता हूं कि भैया जिन लोगों ने वर्क एनर्जी पावर वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है वो जाकर के वर्क एनर्जी पावर वाले चैप्टर को फिर से एक बार रिमाइंडर दे रहा हूं, ध्यान से पढ़ लें। इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड वाला चैप्टर फिर से एक बार रिवाइज कर लें। रिमाइंडर मिल गया क्या? श्योर हैं तो मैं अपनी जगह जाके पढ़ाना चालू कर सकता हूं क्या? चलो भैया, रिमाइंडर देने के लिए पास में आया था तुम्हारे, कई लोगों को तो याद ही नहीं है कि ऐसा कब बोला था, कई लोग तो अभी भी पूछ रहे होंगे ये कब बोला था। चलो कोई बात नहीं, आ जाओ, हम लोग शुरू करते हैं, हम लोग शुरू करते हैं, हम लोग शुरू करते हैं। Work done by conservative force क्या होता है बताओ? ये होता है minus times change in potential energy. Yes, अरे बोलो सही है क्या? बिल्कुल सही है। सो मैं लिख सकता हूं work done by conservative force बराबर minus times U final minus U initial. ध्यान रखना ये यू है, मैं बोल रहा हूं इसलिए यदि आपको कहीं यू और वी में कंफ्यूजन हो तो सुनते भी चलना मैं बोल क्या रहा हूं। तो मैंने बोला U final minus U initial, मतलब ये सिंपल सी बात है, work done by conservative force. Conserve नहीं लिख रहा हूं, कंजर्वेटिव है। कई लोग अपने मन में ही खुशी बना रहे होंगे, कंजर कंजर क्या लगा रखा है सर, ये कौन सी भाषा है, कौन से वर्ड है ये, ओ कंजरा। हम्म हाँ, तो work done by conservative force U initial minus U final. कहां पढ़ा है ये हम लोगों ने? ये क्लास 11th की Physics में पढ़ा है, जहां work energy and power chapter हुआ करता है, ठीक है। अच्छा, work done by conservative force हो या कोई भी फोर्स हो, तो हम लोग वर्क डन को हम लोग कुछ इस प्रकार से भी तो लिखते हैं। वर्क डन को हम लोग लिखते हैं भैया integration F vector dot D R vector. अब देखो, जब ये वर्क डन लिखते हैं तो उसमें कोई ये थोड़ी होता है कि भैया फोर्स कौन सा है, कोई ऐसा होता है क्या? नहीं होता है। हाँ, अब यदि यहां पर कंजर्वेटिव है तो यहां पर फोर्स भी कंजर्वेटिव हो जाएगा, इससे कोई फर्क पड़ेगा क्या? उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यस और नो? तो भैया सिंपल सी बात है कि इन दोनों के यदि मैं आपस में रिलेट कर दूं, इन दोनों को मैं क्या कर दूं, आपस में रिलेट कर दूं, तो मैं कह सकता हूं यहीं कर देता हूं रिलेट, इतना तो दिख ही जाएगा, U initial minus U final बराबर copy paste integration F vector dot D R vector. क्या यहां तक की कहानी समझ में आ गई? गोल्डन गोल्डन, अरे बोलो यहां तक की कहानी समझ में आई है या नहीं आई है? ओके, अब यदि यहां तक की कहानी समझ में आ गई है तो देखो एक बार मैं फिर से लिखना ही चाहूंगा, मैं पसंद करूंगा कि मैं इसको लिख दूं, U initial minus U final बराबर integration F dot D R vector. ये मैकेनिक्स का कॉन्सेप्ट से यदि आपको याद हो फ्रॉम दी चैप्टर या फ्रॉम कॉन्सेप्ट ऑफ मैकेनिक्स, मैं मैकेनिक्स लिख रहा हूं बट मैं स्पेसिफिकली आपको बोल चुका हूं, we have studied this topic in work energy and power. बार बार चिल्ला चिल्ला के बता रहा हूं, बार बार रिवाइज करवा रहा हूं, यदि अब भी नहीं किया ना तो भाई साहब चुल्लू भर पानी में जाके डूब मरो। एफ बराबर माइनस डबा यू बाई डबा x i cap minus डबा यू बाई डबा y j cap minus डबा यू बाई डबा जेड के कैप। कितने प्रतिशत विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्हें ये रिलेशन याद है, जिन्हें ये संबंध याद है, जिन्हें ये संबंध याद है उनको मिलेगा एक रुपया, अपने घर में से ही ले लेना है ना। एफ बराबर माइनस डबा यू बाई डबा x i cap minus डबा यू बाई डबा y j cap minus डबा यू बाई डबा जेड के कैप। ये रिलेशन याद है? ओके चलो अब हम लोग, ये तो क्लास 11th के कॉन्सेप्ट है, अब हम लोग क्लास 12 के कॉन्सेप्ट पे आते हैं। क्लास 12 के कॉन्सेप्ट कहते हैं भैया हमसे एफ बराबर क्यू ई, एफ बराबर क्यू ई, क्या ये रिलेशन आप लोगों को याद है? सर जी याद है। अच्छा वो एक बात और याद कर लो, यू बराबर क्यू इंटू वी, क्या ये रिलेशन याद है? मैं जानता हूं डेल्टा वी होना चाहिए था, लेकिन मैं उसको हटा के सीधा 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 लिख रहा हूं मैं, ठीक है, डेल्टा वी होना चाहिए था, मैं सीधा लिख रहा हूं, ठीक है, श्योर है? ओके चलो अब कहानी क्या होती है, अब इन दोनों को जरा मैं यहां पर रिलेट करने की कोशिश करता हूं। रिलेट करो फटाफट से, रिलेट करो फटाफट से। तो भैया जब आप रिलेट करोगे तो आपको क्या मिलेगा? आ, किधर गया यार, पहले उसको देखना पड़ेगा मेरे को। U initial minus U final बराबर integration F dot D R. U initial minus U initial minus U final मतलब मैं लिखूंगा Q into V initial minus Q into V final बराबर, फिर क्या लिखा था उधर में, integration F vector dot D R vector, integration F vector dot D R vector मतलब आप लिखोगे integration Q into E vector dot D R vector. भैया क्यू तो कांस्टेंट है ना, अरे क्यू कांस्टेंट है, उस पे चार, उस पे वेक्टर मत लगा देना, charge is a scalar quantity, चिल्ला चिल्ला के बताया हूं मैं। तो भैया देखो क्यू आएगा कॉमन यहां से, तो आपको मिलेगा वी इनिशियल माइनस का वी फाइनल बराबर integration E vector dot D R vector. क्या ये चीज मिल चुकी है आप लोगों के सामने? और यदि ये चीज मिल चुकी है तो अब जरा, अब जरा ध्यान से देखिए, क्या U initial minus U final बराबर integration F vector dot D R का मतलब एफ बराबर होता था माइनस डबा यू बाई डबा एक्स आई कैप, तो बिल्कुल ऐसे ही आएगा। ई वेक्टर बराबर माइनस डबा वी बाई डबा x i cap minus डबा वी बाई डबा वाई जे कैप माइनस डबा ओ तेरी डबा वी बाई डबा जेड के कैप। बोलो बात पकड़ में आई है या नहीं आई है? फटाफट देखो। अरे ये समझ में, मैं डायरेक्ट रिलेशन लिख दिया हूं इसको सर, डायरेक्ट लिख दी, यही तो परेशानी है। अरे ये सब समझाया है ना क्लास 11 के कॉन्सेप्ट से, यही लिखा है कि नहीं? देखो ये यहां पर इंटीग्रेशन में एफ है, मैंने यहां एफ, अरे सॉरी बेटा यहां पर वेक्टर आएगा तो एफ वेक्टर है, ये एफ वेक्टर बराबर माइनस डबा यू बाई डबा x, U initial minus U final. तो यहां देखिए बेटा V initial minus V final, बिल्कुल सिमिलर चीजें चल रही हैं, कुछ भी नया नहीं है, कुछ भी नया नहीं है, एक परसेंट नई चीज नहीं पढ़ा रहा हूं मैं, सब कुछ पुराना है। और यदि सब कुछ पुराना है तो आपको आना चाहिए। So it implies I can write that E vector बराबर, देखो v को कॉमन निकाल लो, माइनस को कॉमन निकाल लो, तो माइनस इधर से कॉमन आ जाएगा, ये आएगा डबा बाई डबा x आई कैप प्लस डबा बाई डबा वाई जे कैप प्लस का डबा बाई डबा जेड के कैप, और ये बाहर v। कई लोग सोच रहे सर ऐसे भी कॉमन निकल जाता है क्या? याद कर लो ऐसे कॉमन निकल जाता है। और इस चीज को हम लोग बोलते हैं ऐसा उल्टा ट्रायंगल के ऊपर एरो, ये v हो जाएगा, जिसे हम लोग बोलते हैं ई वेक्टर बराबर minus times gradient of v। ठीक है, हालांकि ये सब NEET में नहीं पूछा जाता है, वहां तक पूछते हैं। NEET में मेडिकल एंट्रेंस में नीचे तक नहीं आते हैं, ऊपर तक ही निपटा देते हैं आप लोगों को, उसी में कई लोग हैरान परेशान से घूमते रहते हैं। लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि यहां तक की चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। ये कुछ नहीं, ये नोटेशंस हैं जो हायर लेवल पे यूज किए जाते हैं। सो NEET में इसकी जरूरत नहीं है, NEET में वहीं तक हो जाएगा काम खत्म। ठीक है, अब या फिर हम लोग यहां पर थोड़ा सा चीजों को रिकॉल करवाने के लिए मैं बोल सकता हूं, क्या रिकॉल करवाने के लिए मैं बोल सकता हूं, कुछ पूछ, पूछ लूं आप लोगों से? अरे कुछ पूछ लूं क्या? सर क्यों हमारी आत्मा को सता रहे हो, चैन से हमें भी बैठने दो, शांति से आप भी बैठो, है ना? हाँ चलो बताओ, डबा बाई डबा एक्स का मतलब क्या होता है? यहां पे वी भी आएगा, डबा वी बाई डबा एक्स। ओ तेरी कहां से आया भैया? मैं पूछ रहा हूं ये डबा वी बाई डबा एक्स, डबा वी बाई डबा वाई, डबा वी बाई डबा जेड, क्या है ये सब चीजें? फटाफट से बताओ क्या है ये चीजें। डबा वी बाई डबा एक्स क्या है ये डब्बा? ये कहता है पार्शियल डिफरेंशिएशन। क्या कहता है ये? ये कहता है partial differentiation of v with respect to x, with respect to x.
लेकिन यहां पर एक कंडीशन भी है। क्या कंडीशन है बेटा? Keeping y and z constant. Y और z को क्या मानना है? कांस्टेंट मानना है। और यदि ये बात समझ में आ चुकी है तो अगला सवाल का आंसर दे दीजिए। डबा v बाई डबा y क्या है और डबा v बाई डबा z क्या है? समझ गया होगा। Partial differentiation of v with respect to y, keeping y लिखा है मतलब x and z constant. और सिमिलरली डबा v बाई डबा z क्या है? Partial differentiation of v with respect to z, और क्या है? Keeping x and y as a constant, keeping x and y as a constant. ये हमारी पूरी की पूरी कहानी है, ठीक है। बोलो समझ में आया? अब इस पे ही सवाल चलेंगे। देखो आपको याद होगा वर्क एनर्जी पावर में किधर गया ये, हाँ वर्क एनर्जी पावर में इसमें पूरा एक लेक्चर सवाल करवाए थे मैंने। अब मैं करवाऊं क्या? बिल्कुल नहीं करवाऊंगा सर, ये तो गलत बात है, बेईमानी, आप बेईमानी करते हो बीच बीच में बार बार। अरे भैया देखो क्या है, वही सवालों का पैटर्न है, दो तीन सवाल करवा दूंगा, आपकी, आपकी आत्मा भी खुश रहेगी, हमें भी दुआ मिलेगी थोड़ी सी, है ना? सही बात है कि नहीं? कई बोलोगे सही बात है। चलो मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं, मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं, क्या मैं पूछूं? सर इतनी देर से पूछ पूछ के परेशान कर रहे हो आप तो। उत्तर देना है हां में या ना में, और सवाल है कुछ इस प्रकार से, क्वेश्चन वा, if electric field at any point is zero, if electric field at any point is zero, then electric potential, electric potential at that point is also zero, is also zero. Question नहीं है, स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट है, कथन है। क्या कहता है? यदि किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य है तो उस बिंदु पर विद्युत विभव भी शून्य होता है। इसका उत्तर आपको देना है यस और नो के फॉर्मेट में, फटाफट से दीजिए। अरे बोलो उत्तर रेडी हुआ या नहीं हुआ? कई लोग सोच रहे होंगे सर के गायब होते स्क्रीन भी गायब हो गई, ये क्या हो गया अचानक से, कैसे दिखने लग गया ये व्हाइट व्हाइट हो गया। सवाल सुनिए, सवाल को पूछिए। सवाल क्या था? मैंने बोला था, सवाल मैंने बोला था कि यदि किसी बिंदु पर electric field, यदि किसी पॉइंट पर electric field जीरो है तो क्या उस पॉइंट पर electric potential भी जीरो होगा। दैट्स माय क्वेश्चन। तो कैसे करेंगे हम लोग इसको, सोचिए जरा, थोड़ा सा दिमाग लगा दिए। आंसर, ये जो स्टेटमेंट है ट्रू है या फॉल्स है, पहले तो उसका आंसर बताइए, फटाफट बोलिए। आंसर इज ट्रू और फॉल्स, आंसर इज ट्रू और फॉल्स। कैसा है आंसर, ट्रू आ रहा है कि फॉल्स आ रहा है? कितने प्रतिशत विद्यार्थी ऐसे हैं जिनका आंसर ट्रू आ रहा है और कितने प्रतिशत ऐसे हैं जिनका बेटा फॉल्स आ रहा है? बेटा ईमानदारी से उत्तर देना है, पाप लगेगा नहीं तो। चलो हम लोग बात करते हैं, देखो हम लोगों ने एक सेटअप बना लिया, ऐसे चार चार्जेस लगा दिए। अब यहां पर देखो हर एक के कारण यदि मैं बात करता हूं, देखो यहां पर सिचुएशन क्या है, अरे कहां चला गया ये, मैं सिंपल सी बात कर रहा हूं। देखो यहां पर क्या हो रहा है, चार चार्जेस ले लिए मैंने, चार चार्जेस के कारण ये चार चार्जेस ले लिए मैंने, चार पॉजिटिव चार्जेस कंसीडर कर लिए। अब एक बात बताओ, क्या इनके कारण electric field कहीं जीरो आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है सेंटर पर। क्यों आएगा बेटा सेंटर पर electric field जीरो? उसका रीजन समझ में आ गया होगा। देखो हर एक के कारण जो electric field आएगा उसकी डायरेक्शन देखिए आप, क्या है डायरेक्शन? इसके कारण electric field इधर, इसके कारण electric field इधर, इसके कारण electric field इधर, इसके कारण electric field इधर। क्यों ऐसा हो रहा है? Because electric field is a vector quantity, electric field is a vector quantity. और यदि electric field vector quantity है तो बेटा यहां पर इसका electric field, इसका electric field आपस में कट मरेंगे, खत्म। इसका electric field इधर, इसका electric field इधर, दोनों आपस में कट मरेंगे और नेट electric field यहां पर बोलो क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। हम चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं, देखो ऐसे बिल्कुल net electric plus E minus E plus E minus E क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। यस और नो? अरे बात समझ में आई कि नहीं आई? अरे आई कि नहीं आई? अब तो आनी चाहिए बेटा। अच्छा यदि मैं आगे बात करता हूं electrostatic potential के लिए, तो electrostatic potential, electric potential कैसी क्वांटिटी होती है बेटा? Electric potential, electric potential is a scalar quantity. And मैंने लिखवाया था algebraic sum can be perform. मैंने क्या लिखवाया था? Algebraic sum can be perform. और यदि एल्जेब्रिक सम परफॉर्म हो सकता है तो देखो इसका पोटेंशियल, इसका पोटेंशियल, इसका पोटेंशियल, इसका पोटेंशियल, सेंटर भी बात चल रही है बेटा, तो क्या आएगा? अरे क्या आएगा? वी और ये वी एक आपस में कट मरेंगे क्या? नहीं। क्या होगा फाइनली? फाइनली ये होगा कि इन सबका जो भी वी आएगा वो आपस में क्या हो जाएगा? जुड़ने लगेगा। तो V plus V plus V plus V plus V करने पर चार बार बोला कि पांच बार बोल दिया मैंने, ठीक है ना, छह तो चार बार समझ में आ गया होगा ना। तो कितना आएगा बेटा? ये आएगा फोर वी आएगा, और फोर वी आ गया तो इसका मतलब आप समझ चुके होंगे कि ये जो स्टेटमेंट है वो कैसा है, फॉल्स है। क्यों? Electric field जीरो आया था, लेकिन electric potential कितना आ रहा है? फोर वी आ रहा है मेरे पास में। ये बात आप लोगों ने पकड़ ली होगी। सो, मैं उम्मीद कर सकता हूं कि ये वाली बात आपने पकड़ ली होगी। और यदि ये वाली बात आपने पकड़ ली है, बंद हो जा, ओके, सो ये वाली बात आपने पकड़ ली है। तो अब सवाल आपके सामने था, इसका उत्तर आपको देना है। ये जो स्टेटमेंट है ये फॉल्स स्टेटमेंट है। ये स्टेटमेंट कैसा स्टेटमेंट है? फॉल्स स्टेटमेंट है। उत्तर लिख लोगे कि नहीं लिख लोगे? If electric field at any point is zero, then it is not necessary that the electric potential at that point is also zero. ऐसा कोई जरूरी नहीं है। मैंने अभी आपके सामने बहुत ही खूबसूरती के साथ में छोटा सा कुछ तो भी करने की कोशिश की। अब देखो कैसा आपको लगा होगा, आपको अच्छा लगा तो बहुत ही अच्छी बात है, आपको थोड़ा सा लगा होगा अरे यार सर थोड़े से गायब हो गए बीच में अचानक से, तो क्या है ना अभी सेटिंग वेटिंग थोड़ा लगेगा, it will take some time to learn the system. कर रहे हैं ना, कोशिश करना भी इंपॉर्टेंट है, कोशिश करना। देखो एक बात याद रखना, को-, जिंदगी में कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। तो हम लोग धीरे-धीरे कोशिश कर रहे हैं, कुछ नया आपके लिए लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो आज उस कोशिश का पहला प्रयास था। मैं उम्मीद करता हूं कि ये प्रयास आपको अच्छा लगा होगा। आगे और भी हम ऐसे छोटे-छोटे से प्रयास करते रहेंगे और जिनको आप क्या बोलते हैं सफलता की तरफ लेके जाएंगे। ठीक है, समझ में आया? इलेक्ट्रिक फील्ड यदि किसी बिंदु पर शून्य है तो इसका कोई मतलब, देखो ये क्वेश्चन के फॉर्मेट में आ सकता है, हालांकि अब देखो एसर्शन रीजन के क्वेश्चन नहीं आते, लेकिन फिर भी एक क्वेश्चन बना सकता है। If electric field at any point is zero, चार ऑप्शन देगा, electric potential is also zero, electric potential may be zero, electric potential compulsory zero, necessary zero. अब कुछ भी ऑप्शन बनवा लो, उसमें क्या दिक्कत है? क्या ये कहानी समझ में आई? चलो फिर बिल्कुल सिमिलरली इसी बेसिस पर मैं अगला सवाल पूछ लेता हूं। अगला सवाल बताओ। अब देखो सवाल समझ में आ गया, अगला, अगला सवाल क्या है? इफ एट एनी पॉइंट, यदि किसी बिंदु पर, if at any point electric potential is zero, electric potential is zero, then, then electric field is also zero, electric field is also zero. Basically देखो क्या होता है, आपको भी इसका आंसर देना है स्टेटमेंट में ट्रू और फॉल्स में। अब कई लोग क्या सोचते हैं यार V बराबर हो गया K Q upon R, Q zero तभी तो V जीरो होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो होगा। तो वो बच्चों वाली हरकतें मत करो। पहले तो एक बार बता दूं, नाइन टेन क्लास के बच्चे नहीं हो जिनका लॉजिक ही नहीं चल रहा है कुछ भी, थोड़ा तो लॉजिक लगाओ। और लॉजिक नहीं लग रहा है तो इसका मतलब क्या हो गया है, जंग लग रही है। और जंग निकालने के लिए क्या करते हैं, पॉलिश पेपर लेके आया जाता है या रंदा लेके आया जाता है और उसके बाद दे घसाई पे घसाई। समझ में आई बात? आधे लोगों को तो जो की समझ में नहीं आते मेरे।
सर हम 11th 12th के बच्चे हैं और आप इंजीनियरिंग और मेडिकल लेवल के जोक मारते हो, कैसे पकड़ में आएंगे? हम्म, हम इसलिए अभी से ऐसे जोक मार रहे हैं ताकि आप कॉलेज में पहुंच के उन जोक्स के साथ कंफर्टेबल फील करो। ठीक है, चलो बोलो फटाफट से। सवाल पूछ लिया था ना मैंने आपसे कि नहीं पूछा था? सवाल पूछा, if at any point electric potential is zero then electric field is also zero. ये स्टेटमेंट है, इस स्टेटमेंट का आंसर बताओ, ट्रू है कि फॉल्स है? अरे मजाक में बोल रहा हूं, स्टेटमेंट मुझे भी मालूम है, इंग्लिश थोड़ी तो आती है, अब इतना लिख रहा हूं तो थोड़ी तो आती होगी ना। चलो बताओ फटाफट से, ट्रू है या फॉल्स है? फटाफट फटाफट, कितने लोगों का ट्रू आ रहा है? हाथ खड़ा करो। अरे कर लो कमरे में बैठे बैठे, क्या दिक्कत है, ऊपर पंखे में हाथ नहीं लगेगा, टेंशन मत लो सर। ठीक है, electric field कितने का फॉल्स आ रहा है? चलो ठीक है, हम लोग सॉल्व करते हैं। सॉल्व कैसे करूं? अब कई लोग इंतजार कर रहे होंगे अब सर गायब होंगे और एक फटाक से एक वीडियो एनिमेशन आएगा। नहीं बेटा, टाइम लगता है वीडियो एनिमेशन बनाने को। मैं देखो इसको खुद से सॉल्व करता हूं। टिंग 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 टिंग, फिर से वही हमारा प्यारा सा एक स्क्वायर ले लिया जिसकी भुजा की लंबाई ए है, साइड लेंथ ए है, इंग्लिश मीडियम, ध्यान रख रहा हूं तुम्हारा भी, टेंशन मत लो। अब मैंने क्या किया देखो, सवाल है at any point electric potential is zero. अब electric potential जीरो कैसे करूं मैं, बोलो कैसे करूं, फटाफट बोलो कैसे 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 करूं, कैसे करूं, कैसे करूं। मैंने क्या कर दिया, इसको क्यू रख दिया प्लस क्यू, इसको प्लस क्यू रख दिया, इसको माइनस क्यू रख दिया और इसको माइनस क्यू रख दिया। अब बोलो, अब बोलो, इसके सेंटर पर, इसके सेंटर पर अरे नेट पोटेंशियल जीरो आया या नहीं आया? सर कैसे आया, हमें कैसे मालूम कि आ गया? देखो ये ए है, ये ए है, तो ये पूरा डायगोनल विकर्ण कितने का, रूट टू ए का, और बेटा ये स्क्वायर है तो उसका आधा हो जाएगा, मतलब ए बाई रूट, जो भी root two A by two, मतलब ए बाई रूट टू, मैं उसको आर मान लेता हूं थोड़ी देर के लिए। ये आर है तो ये भी आर है, ये भी आर है, ये भी आर है, और नेट पोटेंशियल जीरो आएगा कि नहीं आएगा देख लो, जोड़ लो यार, चार चार्ज है। के क्यू देखो कैसे लिखेंगा, के क्यू, अरे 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 ये कौन से मिट गया, ये आर, मैं लिख के देखो यहां पे बता रहा हूं, potential at point P will be equals to what, मैं इसको नंबर वन दे रहा हूं, इसको नंबर टू दे रहा हूं, इसको नंबर थ्री दे रहा हूं, इसको नंबर फोर दे रहा हूं, तो आएगा बेटा K Q upon R plus K minus Q upon R plus K minus Q upon R, ये कहां मिट गया, और plus K Q upon R, चारों को जोड़ लो जीरो आएगा। अरे आप तो खुश हो, अरे हो या नहीं हो?
सर थोड़े थोड़े से हुए हैं, ज्यादा तो नहीं हुए हैं। चलो आगे आ जाओ। अब electric field देखो, इसके कारण electric field इस डायरेक्शन में, सही है क्या? ये E1 आएगा, अरे बने, ये E2 के बारे में सोचो तो क्या ये E2 इधर आएगा क्या भैया? माइनस की तरफ होता है। थ्री के कारण, थ्री के कारण देखो, थ्री के कारण electric field E3 इधर आएगा और फोर के कारण electric field इधर आएगा। अब सोचिए इन सारे electric field की जो मैग्नीट्यूड है बेटा वो E आएगा K Q upon A by root two, मतलब रूट टू और नीचे ए, सही बात है कि नहीं? तो इन दोनों को जोड़ लो, इन दोनों को जोड़ लो, और ये आपस में कहां पर है? ये 90 डिग्री पर है, तो क्या इनका नेट electric field zero आ रहा है कि नहीं आ रहा है? नहीं आ रहा है। मैं चाहता तो इस सवाल को भी करवा सकता था पूरा, लेकिन कुल मिला के सवाल ये है कि E net is not equals to शून्य, और जो नेट electric field है उसकी डायरेक्शन बेटा इस डायरेक्शन में आ रही है। इस बात को ध्यान रखना, ये मैंने करवा दिया है। वैसे तो ये भी एक सवाल है अपने आप में, और इस सवाल का आंसर मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को आता होगा। सर का है का आंसर, कौन सा आंसर, आप कौन से मजाक वाली बात में आ जाते हो? आपको मालूम है ना हम तो पढ़ते ही नहीं है, हमने तो कसम खा रखी है, हमने तो पढ़ना ही नहीं है, हमें तो अपने माँ बाप के सपनों पे पानी फेरना ही है, और उसके लिए तो अभी तो घर में नल भी आ रहा है बीएमसी का, सरकारी पानी भी आता है, भर भर के आता है, वही ओढ़े लेंगे, है ना, पढ़ेंगे नहीं लेकिन कुछ भी हो जाए, कसम खा रखी है उसे हम पूरा करके ही रहेंगे। अरे बोलो, सही बोल रहा हूं कि गलत बोल रहा हूं? सर आंखों से आंसू आ गए सर, बातें चुभ रही हैं सर। अबे बातें चुभ रही हैं तो थोड़ा सा कष्ट भी करो, कष्ट करोगे तो ही तो फल मिलेगा, कि बिना कष्ट के फल पाने की उम्मीद कर रहे हो। बोया पेड़ बबूल का तो आम कहां से होए। ये क्या था क्वेश्चन? लो क्वेश्चन फेंक के मार रहा हूं तुम्हारी तरफ। हाँ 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 हाँ, electric potential, देखो इस बार इन चीजों पे ध्यान रखना। Electric potential in a region is given as, in a region is given as V equals to x square plus y square, then find, अब जगह नहीं तो मैं आगे प्लस जेड स्क्वायर भी लिखने वाला था, लेकिन जगह की कमी के अभाव में मैंने ऐसी वहीं तक छोड़ दिया। फाइंड electric field vector. अरे बोलो कर पाओगे क्या इस सवाल को? फाइंड electric field vector करो इसको। अरे करो सर, कैसे कर लें, आता ही नहीं है ना। देखो रोना आ गया मेरे को तुम्हारे चक्कर में। ई वेक्टर बराबर याद करो माइनस डबा वी बाई डबा एक्स आई कैप माइनस डबा वी बाई डबा वाई जे कैप माइनस डबा वी बाई डबा जेड के कैप। सही है। कितने लोग सोच रहे थे कि यदि हम, अ, सामने क्लास में बैठे होते थे तो हम भी सर के पीछे सुर में ऐसे ही गा रहे होते थे, है ना? गा रहे होते थे, नहीं गा रहे होते थे, मालूम है मेरे को। चलो फटाफट आ जाओ इधर, सवाल सॉल्व करो, नहीं तो क्या होगा, मार पड़ेगी। चलो आ जाओ फटाफट। माइनस टाइम्स डाबा बाई डाबा x of x square plus y square i cap minus डाबा वी बाई डाबा वाई, वी कहां पे लिख दिया मैंने, ओ टे अट, डाबा बाई डाबा y x square plus y square j cap minus डाबा बाई डाबा z x square plus y square और के कैप। डिफरेंशिएशन करना तो आता ही होगा कि भूल भाल गए। बोलो डाबा बाई डाबा एक्स का मतलब क्या था? डाबा बाई डाबा एक्स का मतलब था कि जो भी गिवन फंक्शन है उसका with respect to x partially differentiate करना है, कीपिंग वाई और जेड कांस्टेंट। तो वाई और जेड कांस्टेंट मतलब इसका डिफरेंस जीरो, इसका आंसर कितना आएगा? ई वेक्टर आपको आते हुए नजर आएगा, माइनस को मत भूल जाना यहाँ के, ये आएगा टू एक्स आई कैप, ऐसे आगे बढ़ जाओ, माइनस का टू वाई जे कैप, आगे तो जीरो ही आने वाला है, ठीक है। बोलो सबका आंसर आएगा ई वेक्टर बराबर माइनस का two x i cap minus का टू वाई जे कैप। बोलो समझ में आया? अरे कुछ समझ में आया या नहीं आया? सर लिटिल लिटिल आया, थोड़ा थोड़ा सा आया, थोड़ा थोड़ा सा नहीं आया। अच्छा, इस पे उल्टा भी सवाल बनता है यदि आप लोगों को याद हो तो, वर्क एनर्जी पावर के कॉन्सेप्ट। और जिनको बेटा वर्क एनर्जी पावर के कॉन्सेप्ट याद नहीं आ रहे हैं, फिर से मैं बोलूंगा, चलो आ जाओ आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक बात बताओ, अगला सवाल लिखने से पहले मैं आपसे कुछ चीजें पूछना चाहता हूं। कैसे? देखो ये, ये बेसिकली था ना ई और पिंकी चिंकी मिंकी, हाँ ये ई वेक्टर बराबर माइनस का डबा बाई डबा x v i cap minus डबा वी बाई डबा वाई जे कैप माइनस डबा वी बाई डबा जेड के कैप, ऐसा था। मैं इसको यदि थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर दूं और माइनस का कॉमन ले लूं, ये मैंने करा था शायद से, मेरे को याद नहीं आ रहा है, है ना। अच्छा I cap J cap K cap और ये वी, ऐसा कुछ याद आ रहा है, कुछ ऐसा। तो मैं इसको शॉर्टकट में सीधा सीधा लाके ऐसे भी तो लिख सकता हूं, ई वेक्टर बराबर माइनस का dv by d r, E vector हटा दो बस इसमें से, वो तेरी तो कुछ ज्यादा ही मिट गया।
ओके, ये मिट गया, ठीक है। बोलो समझ में आया? ई बराबर minus dv by D R, अरे लिख सकता हूं, लिख सकता, अरे बोलो लिख सकता हूं, लिख सकता। और यहां से मैं इसको थोड़ा उल्टा सुल्टा ले लिया हूं, तो डीवी बराबर ई डॉट डी आर और माइनस यहां लगा लो, ठीक है, माइनस डीवी बराबर ई डॉट डी आर। अब आपको भी मालूम है ये दोनों वेक्टर क्वांटिटी, तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, इट इंप्लाइज माइनस का डीवी बराबर integration E vector dot D R vector, yes और नो। यहां से मैं आपके सामने कुछ पॉइंट बताना चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि ये पॉइंट को आप खुद से नोट डाउन करें और बताएं कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा था इस पॉइंट के माध्यम से। कई लोगों को याद नहीं आया होगा इंटीग्रेशन की बेसिक प्रॉपर्टी मतलब क्या है, area under electric field and position vector gives what? Minus times change in potential difference, minus times change in potential difference, V initial minus V final मिलता है, नहीं तो कहीं उल्टा सा V final minus V initial मत कर देना। ओ माय गॉड सर, ये भी ध्यान रखना पड़ेगा। हाँ, initial potential minus final potential मिलता है, क्यों? माइनस ऑफ डीवी। लिखूं क्या मैं इसको? सर लिख दोगे तो तेरी मेहरबानियां कहेंगे। अरे आजा हट गए, इसके लिखेंगे देखो माइनस का V final minus V initial बराबर integration E vector dot D R vector, मतलब मैं लिख सकता हूं V initial minus V final बराबर area under electric field and position, ठीक है। बेसिकली मैं आपको थोड़ा सा और इलेबोरेट कर देता हूं, तो मेनली जब सवाल वगैरह आएगा तो वो कुछ ऐसा आएगा कि इसको ऐसा बोल सकते हैं, कैसा मालूम है क्या, E बराबर माइनस का dv by d x, so it implies V initial minus का v final बराबर इंटीग्रेशन E डॉट डी एक्स, ऐसा रहेगा। मतलब एक ही जैसा ग्राफ रहेगा, या तो एक्स में या वाई में या जेड में। जेई की प्रिपरेशन थोड़ी कर रहे हो जो उसमें पूरा तीनों दे देंगे आपको, वो एक्स में दे देगा, मतलब कुछ इस प्रकार से कि electric field along x direction is changes like this, और यहां पर कुछ तो भी ऐसे ऐसे कुछ तो भी ग्राफ बना देगा और आपसे पूछेगा कि भैया यहां पर पोटेंशियल क्या है, यदि यहां पर पोटेंशियल कुछ दे दिया है, ऐसे कुछ तो भी देगा, ठीक है। इस बात को पकड़ते हुए चलना है, बिल्कुल भी कोताही नहीं बरतनी है। सवाल के कॉन्सेप्ट को समझा दिया है मैंने, क्या निकालना होता है इसमें, एरिया निकालना होता है। बस ध्यान क्या रखना है कि इनिशियल और फाइनल मतलब क्या है। यदि इस ग्राफ को मैं ध्यान से देखूं, ये पॉइंट ए मान लूं, ये पॉइंट बी मान लूं, तो ये इनिशियल पोजीशन हो जाएगी, ये फाइनल पोजीशन हो जाएगी। तो मैं लिखूंगा वी ए माइनस का वी बी बराबर एरिया, ठीक है। अब इसमें से कुछ तो भी वो दे देगा और कुछ तो भी आपसे निकलवाएगा। अब एरिया देने के लिए वो यहां पर कुछ पॉइंट्स वगैरह मार्क करके देगा, electric field वगैरह मार्क करके देगा और उससे रिलेटेड सवाल बनवाएगा। क्या ये बात समझ में आई है या नहीं आई है, ठीक है। अब कैसे कर सकता है, जैसे मान चलो मैं इसमें पूछ लूं, देखो कुछ ऐसे बोल दूं, ये पॉइंट ले लिया, ये पॉइंट ले लिया। आ, एक काम करता हूँ, अगले पेज पे लेके जाता हूँ। देखो क्या होता है ना, क्वेश्चन बने भले ही वो बहुत सारा कुछ लिख दिया वहां पे, लेकिन प्रॉपर क्वेश्चन बनने में ही मजा अलग ही होता है। लो भाई, आप लोगों को भी सुकून मिलेगा, चैन मिलेगा। ये पॉइंट है टू कॉमा जीरो होगा, जाहिर सी बात है। ये वन कॉमा जीरो होगा, ये वाला पॉइंट। ये वाले पॉइंट की परेशानी है, इस पॉइंट को हम लोग कितना लिखना चाहें बोलो, जो मन में आए वो ले सकते हैं। आ, इसको मैंने x ले लिया, x axis, ये electric field एक्सिस है। इस पॉइंट को हम लोग मान लेते हैं 20 न्यूटन पर कूलम। 20 न्यूटन पर कूलम सही लिखा है क्या? F बराबर क्यू ई, F बराबर क्यू ई, तो E बराबर F upon Q newton per coulomb. हाँ, क्या होता है ना, कई बार है ना गलती से यूनिट गलत लिख जाती है। इतना सब अच्छा करो और उसमें लास्ट में छोटी सी एक मिस्टेक कर दो, सब पूरे किए कराए पे पानी फिर जाता है। ठीक है, सवाल ये है, if potential at origin, if potential at origin is 5 volt ले लो या जो भी लेना है वो ले लो आप, तो मेरे से क्या फर्क पड़ना है, is 5 volt, then potential at two comma zero. ठीक है, मैं टू कॉमा जीरो पूछ रहा हूं, बाकी कई बार है ना एग्जामिनर है ना बीच में पूछ लेता है और आप पूरे का एरिया निकाल आते हो। चौकन्ना कर रहा हूं, श्वान निद्रा बको ध्यानम, सॉरी काक चेष्टा बको ध्यानम, याद है कि नहीं कुछ ऐसा? चलो बोलो कैसे करेंगे। कुछ नहीं करना है, सिंपल सी बात है, आपको लिखना है बेटा v इनिशियल माइनस का v फाइनल बराबर area under curve. V initial आपको दिया है 5 माइनस v एट पॉइंट, इसको p मान लो तो vp आपको निकालना है बराबर इसका एरिया। तो भैया देखो इसका 1 और इसको 2 मान लो तो इसका एरिया कितना आएगा, 20 प्लस का हाफ इंटू बेस है 1 का और हाइट है फिर से 20 की, सो 5 माइनस वीपी बराबर 10 और 20 30, तो वीपी बराबर आएगा माइनस का 25 वोल्ट। ठीक है, इसका मतलब ये है कि भैया इस पॉइंट पर जो पोटेंशियल है वो है माइनस ट्वेंटी फाइव वोल्ट। बात समझ में आई क्या? अरे बोलो समझ में आया कि नहीं आया? ग्राफ का सवाल पूछ लो। अच्छा इंटीग्रेशन का भी सवाल पूछ सकता है। जैसे मैं देखो अब मैं ग्राफ तक पहुंच गया इसलिए, मतलब मैं यहाँ पे करते करते मैं एरिया लिख दिया इसलिए मैंने ये कर दिया, अदरवाइज इस पे भी तो सवाल पूछ सकता हूं। अरे बोलो ये जो चीज लिखी हुई है क्या इस पे सवाल नहीं बना सकता? बिल्कुल बना सकता हूं। किसी ने रोका है क्या मुझे? बिल्कुल भी नहीं रोका है। कैसे करेंगे? electric field दे दूंगा और ये पूछ लूंगा आप लोगों से क्या electric potential. जैसे बहुत आगे निकल गया क्या? चलो ठीक है। सवाल ये है कुछ इस प्रकार से, कितना आया था अपना आंसर, कितना आया था? Minus two x i cap minus का टू वाई जे कैप आया था। क्वेश्चन ये है कि if electric field at electric field at any point is given as two x i cap minus का two y j cap, then find electric potential, electric potential at that position, at that position. ये सवाल है आपका, फटाफट से करो इसको, कैसे कर सकते हो, क्या पॉसिबिलिटी है, क्या आपको दिमाग लगाना है, इतना ही आपको बताना है, ठीक है। मैंने कुछ रह गया क्या? ओके, अब देखो यहाँ पे सवाल को सुनिए। Then find electric potential at that position. तो पहले मैं आपको सवाल को शुरुआत करवा देता हूं ताकि आप लोगों को भी परेशानी नहीं होगी एग्जैक्टली हम लोग कैसे करते हैं, क्या करते हैं वगैरह वगैरह। सो देखो ई बराबर का आपका होता है, ई बराबर का होता है माइनस का डीवी बाई डी आर, ठीक है। वेक्टर वगैरह सब लगा ही लेते हैं आप लोग। डीवी बराबर आता है माइनस डीवी बराबर आता है E dot D R, integration आप कर, कर लेते हैं तो ये इंटीग्रेशन लग जाता है, तो ये आपका वी इनिशियल माइनस का वी फाइनल बराबर integration E vector dot D R vector आता है, ठीक है। अब यहां पर परेशानी क्या है कि इसको कुछ तो दिया ही नहीं है, तो डी आर वेक्टर क्या होता है आपको याद है कि नहीं? डी आर वेक्टर होता है d x i cap plus का d y j cap plus का डी जेड के कैप। इसलिए मैंने बोला था बार बार वर्क एनर्जी पावर चैप्टर को रिकॉल करिए बेटा, जिन्होंने रिकॉल किया होगा उनको ये सब चीजें याद होंगी। तो आप इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर लिखोगे तो कितना आएगा, two x i cap minus का two y j cap dot d x i cap plus का d y j cap plus का डी जेड के कैप। बोलो सही है क्या? अब डॉट प्रोडक्ट लेना है आपको और उसके बाद में ये करना है। अब देखो यहां पर परेशानी क्या है, इसको मैं आगे समझाऊंगा, अगली स्लाइड पे जगह कम है तो अगली स्लाइड पे जब मैं जा रहा हूं तो मैं लिखूंगा क्या, वी इनिशियल माइनस का वी फाइनल बराबर, देखो डॉट प्रोडक्ट करो तो देखो आई कैप वाले का आई कैप वाले के साथ में आएगा तो integration two x d x और minus two y d y और डी जेड वाले का किसी के साथ में नहीं, तो ये आएगा integration two x d x minus two y d y, खत्म। तो आप यहां पर निकाल रहे होंगे वी इनिशियल माइनस का वी फाइनल बराबर टू एक्स का इंटीग्रेशन बेटा एक्स स्क्वायर बाई टू, ठीक है, माइनस टू इंटू इसका करोगे तो वाई स्क्वायर बाई टू, कहानी खत्म। वी इनिशियल माइनस का वी फाइनल आ गया है आपके पास में एक्स स्क्वायर माइनस का वी वाई स्क्वायर, ठीक है।
अब सवाल के अंदर में एग्जामिनर क्या दे देगा कि बोलेगा इनिशियली potential कुछ इतना है, फाइनल बताओ या वगैरह वगैरह जो भी है, जैसे भी चाहे वो एग्जामिनर। अब यहां से आगे आपकी पारी में गेंद आ चुकी है, अब एग्जामिनर कैसे घुमाना चाहता है वो एग्जामिनर की मर्जी है। आपको मैंने समझा दिया कि ये V initial minus V final की वैल्यू निकल के आई है। आंख बंद करके मत करना, जैसे डिस्प्लेसमेंट वगैरह में होता था, याद है मैकेनिक्स थोड़ी बहुत याद हो तो डेल्टा आर वेक्टर बराबर हम लोग integration V vector dot D R vector करते, अरे तेरी सॉरी ऐसे नहीं, डेल्टा आर वेक्टर बराबर integration V vector, integration V dot D T करते थे, ठीक है, अरे याद है कि नहीं। तो वहां पे डेल्टा आर वेक्टर आता था, मतलब R final vector minus R initial vector आता था, बट यहाँ पे V initial minus V final आया, इतना जरूर ध्यान रखना। इंटीग्रेशन यहाँ पे विद रिस्पेक्ट टू टाइम है, यहाँ पर विद रिस्पेक्ट टू पोजीशन है, that's the only difference. So मैं उम्मीद करता हूं देखो यहां तक की कहानी आपको समझ में आई होगी। इसके आगे बेसिक है, कुछ नहीं है, न्यूमेरिकल्स भी मैंने कवर करवा लिए। अब अलग-अलग टाइप के सिस्टम बनेंगे, रिंग आएगी, रॉड आएगी, डिस्क आएगी, स्फीयर आएगा, ये आएगा, वो आएगा, और सबके कारण potential लिखा जाएगा, ठीक है। सो, उम्मीद करते हैं कि आने वाले अगले लेक्चर में और काफी हद तक हम लोग इसको स्पीड अप करेंगे। अब आज के लेक्चर में जो पढ़ा है उसको एक बार रिकॉल करवा लूं क्या फटाफट से, हालांकि काफी ज्यादा पढ़ा है मैंने। पहले एग्जाम एक numerical से शुरुआत करी, उसके बाद में हम लोग आगे आए, potential एट एनी पॉइंट निकाला, इसका फॉर्मूला के क्यू अपॉन आर है। इसमें ध्यान रखना algebraic sum can be perform, मतलब यहां पर चार्जेस को मैंने बोला है कि put the charge along with the sign, यदि नहीं बोला होगा उस समय तब भी ध्यान रखना भैया चार्जेस को साइन के साथ में रखना है, यदि कहीं माइनस माइनस है तो उसको ध्यान रखना, ठीक है। ये एक रिलेशन मैकेनिक्स से मैंने रिलेट करवाया है यहाँ पर, जिसको ई वेक्टर बराबर minus time gradient of V बोल दिया है। और ये कुछ रिलेशंस आपके पास में मैंने बोला नीचे वाला पॉइंट काम का नहीं है, एक सवाल करवाए दो ट्रू और फॉल्स वाले, electric field किसी पॉइंट पर जीरो है तो electric potential क्या होगा, और यदि electric potential जीरो है तो electric field भी जीरो होगा क्या, ये ऐसे सवाल करवाए। उसके बाद में कुछ रिलेशन पे आए हम लोग, डी माइनस डी वी बराबर integration E vector dot D R vector, इसका मतलब यहां से हम लोगों ने दो चीजें बात करी, एक तो यदि electric potential दिया है तो डिफरेंशिएट कर दीजिए, आगे माइनस का ध्यान, सवाल का ध्यान रखिए, तब आपको electric field मिलेगा। वेक्टर में चाहिए तो वेक्टर में भी ला सकते हैं, वेक्टर में ये आपका फॉर्मेट हो जाएगा। और यदि उल्टा सिचुएशन है, मतलब electric field दे रखा है और electric potential निकालना है तो इंटीग्रेशन कर दीजिए और माइनस का ध्यान का ध्यान रखना कि फाइनली सॉल्व करने पर हमारे पास में जो चीजें निकल के आती हैं वो V initial minus V final होता है, V initial minus V final होता है। ये मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इन चीजों को ध्यान रख पाएंगे, ठीक है। सो यहां तक हमने आज का पूरा सेशन यहां पर समाप्त कर लेते हैं। मुलाकात फिर से करेंगे आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए।